प्रश्न सात, शंकु के एक छिन्नक के लिए पूर्व स्पष्ट किए संकेतों का प्रयोग करते हुए आयतन का सूत्र सिद्ध कीजिए। यहाँ हम चित्र से प्रश्न को समझते हैं। हम मान लेते हैं कि शंकु का भाग ODC हटाने से हमें छिन्नक BACD प्राप्त होता है। चित्र से हम समझते हैं कि जब शंकु OBA में हम शंकु ODC को हटा देते हैं, रिमूव कर देते हैं, तो हम छिन्नक BACD प्राप्त करते हैं। हम छिन्नक की ऊंचाई PQ बराबर H ले लेते हैं, जो कि CE के बराबर है, जो कि CE के बराबर है, जैसा हमने पिछले प्रश्न में किया था। छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई L है, जो कि BD, जो कि BD और AC के बराबर है। छिन्नक के वक्र वृत्तीय सिरों की त्रिज्याएं हमने स्मॉल r छोटे सिरे में और बड़े सिरे में हमने कैपिटल R ली है, अर्थात कैपिटल R का मान बड़ा है स्मॉल r से। शंकु OBA की हम तिर्यक ऊंचाई L1 ले रहे हैं और ऊंचाई H1 लेते हैं। तो हमने क्या लिया, हमने यहां छिन्नक की ऊंचाई h ली है, छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई स्मॉल l ली है, छिन्नक के वृत्तीय सिरों की त्रिज्याएं स्मॉल r तथा कैपिटल R ली हैं। शंकु OBA की तिर्यक ऊंचाई हमने L1 और ऊंचाई H1 ली है। अब हम देखते हैं कि शंकु ODC की ऊंचाई OP माइनस PQ अर्थात H1 माइनस H के बराबर है। हम चित्र से समझते हैं कि शंकु ODC की ऊंचाई किसके बराबर है, OQ के बराबर है, जो कि स्पष्ट है H1 माइनस H के बराबर है, जो कि स्पष्ट है H1 माइनस H के बराबर है। तो यहां हम देखते हैं कि त्रिभुज OQC और त्रिभुज ओ पी ए समरूप त्रिभुज है, सिमिलर ट्रायंगल्स हैं, अर्थात उनकी भुजाएँ उनकी भुजाएँ सम, उनकी भुजाएँ समानुपात में होंगी, अर्थात ओ क्यू बटा ओ पी बराबर होगा क्यू सी बटा पी ए के, क्योंकि दोनों त्रिभुज समरूप हैं इसलिए उनके हम देखते हैं कि उनकी भुजाएँ समानुपात में होंगी। तो त्रिभुज ओ क्यू सी समरूप है त्रिभुज ओ पी ए के, तो भुजाएँ समानुपात में होंगी, अर्थात ओ क्यू बटा ओ पी बराबर क्यू सी बटा पी ए के बराबर है। अब ओ क्यू का मान हम एच वन माइनस एच प्राप्त कर चुके हैं, ओ पी एच वन के बराबर है, क्यू सी हम देखते हैं स्मॉल आर और पी ए आर के बराबर है, कैपिटल आर के बराबर है। इन मानों को हमने प्रतिस्थापित किया और हम एच वन का मान यहां स्मॉल एच के पदों में ज्ञात करते हैं। तो हमने क्या ज्ञात किया, एच वन का मान एच वन बराबर है एच गुणा कैपिटल आर बटे कैपिटल आर माइनस आर के बराबर है। तो हमने क्या ज्ञात किया, एच वन का मान एच के पदों में ज्ञात किया। अब हम चित्र से मापों को समझते हैं। हमने यहां देखा कि ओ क्यू बटा ओ पी बराबर है क्यू सी बटा पी ए के। हमने ओ क्यू का मान एच वन माइनस एच लिखा है। चित्र से समझते हैं। देखिए ओ क्यू का मान हम देखते हैं एच वन माइनस एच के बराबर है। इसी प्रकार अब हम देखते हैं ओ पी का मान हमने एच वन लिखा है, तो ओ पी देखते हैं किसके बराबर है। ओ पी स्पष्ट है एच वन के बराबर है। अब हम देखते हैं क्यू सी और पी ए के मान हमने स्मॉल आर और कैपिटल आर के बराबर लिखे हैं। चित्र से यह बात स्पष्ट है कि क्यू सी स्मॉल आर के बराबर है जबकि पी ए कैपिटल आर के बराबर है। तो हमने इस प्रकार क्या किया, हमने एच वन माइनस एच बटा एच वन बराबर आर स्मॉल आर बटे कैपिटल आर प्राप्त किया और हमने एच वन का मान इसे एच के पदों में प्राप्त किया जो कि एच आर बटे कैपिटल आर माइनस आर के बराबर है। अब हम देखते हैं कि शंकु ओ डी सी की ऊंचाई एच वन माइनस एच है। यहां हमने पुनः जो h1 का मान हमने प्राप्त किया है वो एच आर बटे आर माइनस आर प्रतिस्थापित किया और ऊंचाई को हमने सरल करके प्राप्त किया, जो कि h गुणा स्मॉल आर बटे कैपिटल आर माइनस आर के बराबर है। तो इस प्रकार हमने शंकु ODC की ऊंचाई स्मॉल आर के पदों में प्राप्त कर ली। अब हम देखते हैं कि शंकु के छिन्नक ACDB का आयतन स्पष्ट है, शंकु OBA का आयतन माइनस शंकु ODC के आयतन के बराबर है। OBA अर्थात बड़ा शंकु है, उसके आयतन में से छोटा शंकु जो कि हमने हटा दिया है, यदि हम उसके आयतन को घटा दें तो शंकु के छिन्नक का आयतन हमें प्राप्त हो जाएगा। शंकु OBA का आयतन, हम शंकु का आयतन जानते हैं, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच के बराबर होता है। तो इस सूत्र के प्रयोग से शंकु OBA का हम देखते हैं कि आधार की त्रिज्या कैपिटल आर है तथा उसकी ऊंचाई h1 है, इसलिए यह मान एक बटा तीन पाई कैपिटल आर का स्क्वायर गुणा h1 होगी, जबकि शंकु ODC का आयतन एक बटा तीन पाई उसके आधार की त्रिज्या स्मॉल आर है तथा ऊंचाई h1 माइनस एच के बराबर है। इन मानों को प्रतिस्थापित किया। यहाँ हम कॉमन एक बटा तीन पाई ले लेते हैं और ब्रैकेट को हम सरल करते हैं, तो हम प्राप्त करते हैं कि यह मान एक बटा तीन पाई गुणा एच ब्रैकेट में कैपिटल आर का स्क्वायर प्लस स्मॉल आर का स्क्वायर प्लस स्मॉल आर गुणा कैपिटल आर के बराबर आता है। अर्थात हम देखते हैं कि शंकु के छिन्नक का आयतन का सूत्र क्या हुआ, एक बटा तीन पाई गुणा एच अर्थात शंकु की ऊंचाई, आर स्क्वायर अर्थात उसके बड़े सिरे की त्रिज्या प्लस स्मॉल आर स्क्वायर अर्थात उसके छोटे सिरे की त्रिज्या का वर्ग प्लस स्मॉल आर गुणा कैपिटल आर के बराबर होता है। अर्थात शंकु के छिन्नक के आयतन का सूत्र हमने एक बटा तीन पाई एच ब्रैकेट में R square plus R square plus R गुणा स्मॉल आर गुणा छोटा आर हमने स्मॉल आर गुणा कैपिटल आर हमने प्राप्त किया।
तो हम देखते हैं कि हमने इस प्रश्न में क्या किया। हमने देखा कि शंकु के भाग ODC को हटाने पर हमें छिन्नक BACD प्राप्त होता है। हमने छिन्नक की ऊंचाई को स्मॉल h लिया, छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई हमने स्मॉल l के बराबर ली, छिन्नक के वृत्तीय सिरों की त्रिज्याएं स्मॉल r तथा कैपिटल R के बराबर ली। हम शंकु के OBA की तिर्यक ऊंचाई L1 और ऊंचाई H1 लेते हैं। अब हम शंकु ODC की ऊंचाई प्राप्त करते हैं जो कि H1 माइनस एच के बराबर है। हम त्रिभुजों OQC देखते हैं कि समरूप है त्रिभुज OPA के, अर्थात उनकी भुजाएं समानुपात में होंगी। तो OQ बटा OP बराबर QC बटा PA के बराबर है और इस प्रकार हमने H1 का मान प्राप्त किया H के पदों में H1 बराबर H के गुणा कैपिटल R बटे capital R minus small r के बराबर है। अब हम शंकु ODC की ऊंचाई प्राप्त करते हैं जो कि H1 माइनस एच के बराबर है और h के पदों में यह मान स्मॉल h गुणा स्मॉल r बटे capital R minus small r के बराबर है। हम देखते हैं कि शंकु के छिन्नक ACDB का आयतन बड़े शंकु अर्थात शंकु OB के OBA के आयतन में से छोटे शंकु अर्थात ODC का आयतन घटाने से प्राप्त होता है। शंकु के आयतन का सूत्र हमें ज्ञात है कि एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच है। यहां हमने शंकुओं के आयतन में प्राप्त मानों को प्रतिस्थापित किया तथा हमने प्राप्त किया कि शंकु के छिन्नक का आयतन एक बटा तीन गुणा पाई गुणा एच ब्रैकेट में कैपिटल आर का स्क्वायर प्लस स्मॉल आर का स्क्वायर प्लस स्मॉल आर गुणा कैपिटल आर के बराबर है।